इसका सिंधी कैंप जयपुर और भोपाल के किसी थाने में भी ये पहले कभी गिरफ्तार हुआ है और वहाँ भी जेल गया हुआ है। ये प्रारंभिक पूछताछ में सामने आया है। सीडीआर।
जी हां, नमस्कार साथियों को और बड़ी खबर अजमेर जिले से मिल रही है। जिले से एक और रेप छेड़छाड़ का बड़ा मामला सामने आ रहा है। दरअसल इस वारदात को अंजाम देने वाले खुद को आईएएस कहने वाले युवक के मामले में कई चौंकाने वाले राज सामने आ रहे हैं। दरअसल अजमेर पुलिस ने कॉल डिटेल खंगाले तो कई चौंकाने वाले जानकारी सामने आ रही है। दरअसल युवक का नाम नवीन कुमार गुप्ता है। वह सिर्फ दिल्ली नहीं बल्कि लखनऊ, भोपाल में भी कई गलत वारदात को अंजाम दे चुका है। भोपाल में भी कई दिनों पहले भी वह जेल जा चुका है। मामले की जांच में सामने आ रहा है कि दरअसल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए जाल बिछाता और उसी के माध्यम से वह नौकरी के नाम पर भी ठगी करता। वहीं बीते हाल ही में फेसबुक के माध्यम से दिल्ली के एनजीओ के डायरेक्टर को फंसाकर शादी के नाम पर दो दिन तक अजमेर होटल में गलत वारदात को अंजाम दिया। इसी के चलते पुलिस पर इसी के चलते अजमेर पुलिस के पास मामला पहुंचा तो परत दर पर मामले का खुलासा हो रहा है। मामले की जांच कर रही पुलिस से मिली जानकारी मुताबिक अजमेर के क्लॉक टावर थाना अधिकारी दिनेश कुमावत ने बताया कि सोशल मीडिया से उसके पिता के नंबर लिए। इसी के चलते पिता से बातचीत की तो उन्होंने कहा कि वे 2014 से परिवार से अलग रह रहा है। अभी नवीन फिलहाल बाड़मेर के एक प्राइवेट स्कूल में चौकीदारी का काम करता है। इसी के चलते पुलिस प्रशासन ने स्पेशल टीम गठित की और आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। फिलहाल पुलिस की पकड़ से दूर है। मामले में अनुसंधान किया जा रहा है। सो दोस्तों, आप सभी को इस प्रकार की खबरें दिखाना विचलित करना नहीं बल्कि समाज में घटित होने वाली सभी घटनाओं से सचेत रखना है ताकि समाज में बढ़ रहे इस अपराध पर रोकथाम लगाई जा सके। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।